नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel the Historika पर। साथियों, आज हम लोग B H U B Ed, B H U M A history और B H U M A A I S C के पेपर कोड, फॉर्म को कैसे भरना है, सिलेबस क्या होगा, एग्ज़ाम का पैटर्न क्या होगा, कहाँ कहाँ से प्रश्न आएंगे और एडमिशन लेने के बाद आपके कितने फ़ी लगेंगे या फिर किस डिपार्टमेंट में यानी कि हिस्ट्री में कितने सीट हैं, ए I S C में कितने सीट हैं, B H U B Ed में कितने सीट हैं, इन सारी चीज़ों को लेकर बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग B H U B Ed को देख लेते हैं। तो देखिए, जो B H U B Ed का पेपर कोड है वो P G Q P seventy four है। अब कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत सारे बच्चे अब तक भटक रहे थे, कंफ्यूज हो रहे थे, लेकिन आपको पेपर कोड P G Q P जैसे ही डालेंगे वहाँ पर आपको काशी हिंदू विश्वविद्यालय का ऑप्शन आ जाएगा। वहाँ पर दो विश्वविद्यालय हैं, एक अन्य कोई विश्वविद्यालय है और एक जो दूसरा है वो काशी हिंदू विश्वविद्यालय है। तो आपको अपना पी जी क्यू पी चौहत्तर डाल देना है पेपर कोड में, फिर आगे का जो फॉर्म भरने की प्रक्रिया है वैसे फॉर्म भर लेना है। अब जो प्रश्न बनेंगे आपके वो केवल सौ प्रश्न होंगे और ये सौ प्रश्न दो भागों में विभाजित होंगे। पहले और ये दोनों ही भाग हर किसी को करना अनिवार्य होगा और ये प्रश्न एक ही साथ एक ही पेपर में आएंगे, सेक्शन ए और सेक्शन बी करके, अ और ब करके ये प्रश्न आपसे एक ही बार एक ही प्रश्न पत्र में पूछ लिए जाएंगे। तो सेम इसी तरह से B H U B Ed science, math या सोशल साइंस का जो पेपर कोड है वो पी जी क्यू पी चौहत्तर ही होगा और पार्ट वन का जो क्वेश्चन होगा या पार्ट ए का जो प्रश्न बनेगा वो सेम बनेगा और इसके बाद जो बदलाव होना है वो पार्ट बी में होगा, यानी कि जो पार्ट बी है उसमें बदलाव किया जाएगा। जैसे कि जो लैंग्वेज वाले हैं उनसे हिंदी, संस्कृत, इंग्लिश और टीचिंग टीचिंग एप्टीट्यूड पूछा जाएगा। सेम इसी तरह से सोशल साइंस वाले जो हैं उनसे हिस्ट्री, जियोग्राफी, पॉलिटिकल साइंस और इकोनॉमिक्स के साथ साथ कॉमर्स के भी कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे, उसमें भी टीचिंग एप्टीट्यूड वगैरह शामिल होगा। तो सेम यही चीज़ B H U B Ed के चारों यानी कि साइंस, मैथ, लैंग्वेज और सोशल साइंस में लागू होगा। अब इसके बाद हम लोग देख लेते हैं कि सीट कितना है। तो देखिए, यहाँ पे जो सीट की बात हम लोग कर रहे हैं तो टोटल आपका जो लैंग्वेज में सीट है वो कमच्छा वाले में इकतीस है, साइंस में बत्तीस है, मैथ में अट्ठाईस सीट है और सोशल साइंस में चौंतीस सीट है। तो ये जो चौंतीस सीट है इसमें जो दो सीटें हैं वो स्पोर्ट्स कोटा के होते हैं, एक लड़का के लिए और एक लड़की के लिए। इसी तरह से बी सी डब्ल्यू में सोलह है लैंग्वेज के लिए और यहाँ पंद्रह है साइंस के लिए, मैथ के लिए चौदह है और सोशल साइंस के लिए आपका जो सत्रह सत्रह सीटें सेम बी सी डब्ल्यू और ए एम पी जी यानी कि बसंता कॉलेज फॉर वुमेन और आर्य महिला पीजी कॉलेज में बराबर बराबर की सीटें हैं। तो ये आपका सीट हो गया। इसके बाद हम लोग देख ले रहे हैं कि आपका जो BHU का काउंसलिंग कोड क्या होगा। तो काउंसलिंग कोड जो लैंग्वेज वालों का है वो 716 है, साइंस वालों का 717 है, मैथ का 718 और सोशल साइंस का 719 है। तो ये आपका पेपर कोड हो, काउंसलिंग कोड हो जाएगा और इसकी ज़रूरत अभी आपको नहीं पड़ेगी। ये आपका जो अब एडमिशन होना रहेगा तब इसकी ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद ये भी आप देख सकते हैं कि ये जो स्पेशल बीएड का जो सीट होता है वो कितना कितना होता है। तो स्पेशल बीएड के लिए जो सीट होते हैं वो लैंग्वेज में 8 होते हैं और सोशल एजुकेशन यानी कि जो साइंस होता है स्पेशल कोटा से, तो साइंस में आ, साइंस में भी 9 सीट हैं। इसके बाद इसी तरह से सोशल साइंस में भी आ, क्या बोलते हैं कि 5 सीट है, सोशल साइंस में 11 सीट है। सोशल साइंस में कितना सीट है? ये सोशल साइंस का सीट है, ये मैथ का सीट है, ये साइंस का सीट है और ये लैंग्वेज का है। तो ये आपका स्पेशल बीएड वालों के लिए है, जो लोग स्पेशल बीएड करना चाहते हैं उनके लिए है। अब एमएड का क्या है, बहुत सारे लोग ये भी पूछ रहे थे कि एमएड का कैसे होगा। तो एमएड का जो पेपर कोड है वो P G P Q four है, यानी कि क्या है P G P Q zero चार एम एड का पेपर कोड है। और आप पी जी पी क्यू चार डालने के बाद जीरो चार आप अपना फॉर्म भर सकते हैं और आपसे यहीं जो यहाँ पे सिलेबस दिया गया है उसी के आधार पे आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे। चलिए अब हम लोग सबसे ज़रूरी बात कर लेते हैं MA HISTORY और फिर AIHC के बारे में। तो MA HISTORY का क्या पैटर्न होगा, देखिए यहाँ पे MA HISTORY यानी कि जो P CUET PG के द्वारा नोटिफिकेशन निकाला गया है वो तो है ही, लेकिन BHU ने अपना खुद से अलग से भी अपना नोटिफिकेशन निकाला है कि उसमें इन्हें क्या-क्या ज़रूरत है, एक ऐसे छात्रों का एडमिशन लेंगे। तो इन सारी चीज़ों को लेकर हम बात करने वाले हैं। तो MA HISTORY में क्या है कि इसमें अब तक 120 प्रश्न पूछे जाते थे। कितने पूछे जाते थे? 120, जिसमें कि प्राचीन, मध्यकालीन, आधुनिक भारत के साथ साथ विश्व इतिहास के भी प्रश्न होते थे। लेकिन अब की बार क्या किया है, अब की बार आपसे इतिहास के केवल 75 प्रश्न पूछे जाएंगे और इसमें आपको प्राचीन, मध्यकालीन, आधुनिक, साथ ही विश्व इतिहास के भी प्रश्न होंगे। बहुत सारे छात्र पूछ रहे थे कि क्या विश्व इतिहास को बाहर कर दिया गया है, तो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि विश्व इतिहास को बाहर नहीं किया गया है और विश्व इतिहास से प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। और बहुत सारे छात्रों का ये भी प्रश्न था कि पेपर कोड में क्या भरना है, क्योंकि AIHC और हिस्ट्री ऑफ आर्ट तथा हिस्ट्री का जो पेपर कोड था वो जो CUET का नोटिफिकेशन है उसमें सेम दिखा रहा था, लेकिन आपको वहाँ के हिसाब से नहीं भरना है। आपको क्या भरना है, BHU MA HISTORY के लिए जो पेपर कोड होगा वो P G Q P eleven यानी कि पी जी क्यू पी ग्यारह आपको B H U M A history का जो पेपर कोड है उसको भरना है, पी जी पी क्यू ग्यारह। यहाँ पे देख लीजिए ध्यान से, अभी तक अगर आप लोग नहीं भरे हैं या गलत भरे हैं तो आप उसको सही कर लीजिएगा। अब आपसे जो है वो सौ प्रश्न पूछे जाएंगे। जो पार्ट वन का प्रश्न होगा वो जनरल नॉलेज, मैथमेटिकल एप्टीट्यूड वगैरह इत्यादि से होगा। और इसके बाद जो पार्ट बी का प्रश्न होगा वो आपके सब्जेक्ट से होगा, यानी कि वो हिस्ट्री से होगा, जिसमें कि विश्व इतिहास के साथ साथ प्राचीन, आधुनिक और मध्यकालीन भारत के इतिहास के भी प्रश्न बनाए जाएंगे। तो आप लोग, ये आपका MA HISTORY का हो गया, पॉलिटिकल साइंस का भी इसी तरह से है सेम। इसके बाद हम लोग AIHC के बारे में बात कर ले रहे हैं कि AIHC का पेपर कोड ध्यान दीजिएगा, जो AIHC का पेपर कोड है वो 78 है, यानी कि 78 है। 78 AIHC का पेपर कोड है। और अगर आप फॉर्म भर रहे हैं, हिस्ट्री के लिए भर रहे हैं, तो आपको 11 डालना है, पी जी क्यू पी ग्यारह। और अगर आप AIHC के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो आपको पी जी क्यू पी अठहत्तर जो है वो पेपर कोड डालना है। और फिर सेम इसी तरह से जो एग्ज़ाम का पैटर्न होगा वो सौ प्रश्नों का होगा। और सबसे बड़ी बात कि सौ का नंबर आपका जोड़ा जाएगा, यानी कि 25 और 75 दोनों के ही नंबर को इंक्लूड करके आपका मेरिट बनेगा। अब ये हिस्ट्री का हो गया। अब देखिए यहाँ पे जो सोशल साइंस का जनरल कोर्स है, यहाँ पे बहुत सारे छात्र कंफ्यूज थे कि क्या हिस्ट्री में बीएससी वाले भी आ रहे हैं तो ऐसे कंपटीशन बढ़ जाएगा। तो मैं बता देना चाहता हूँ कि हिस्ट्री में बीएससी वाले नहीं आएंगे, यानी कि जो लोग बीएससी किए हुए हैं वो लोग MA HISTORY BHU का एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं दे सकते हैं। क्यों नहीं दे सकते हैं? क्योंकि देखिए वहाँ पर नोटिफिकेशन में इसलिए दिया गया था कि इकोनॉमिक्स और साइकोलॉजी जो है वो ये दोनों ही सब्जेक्ट बीए और बीएससी वालों के लिए मान्य है, तो इसलिए, और ये दोनों सब्जेक्ट सोशल साइंस में भी पढ़ाए जाते हैं, इसीलिए नोटिफिकेशन में बीए और बीएससी दोनों को मान्यता दिया गया था। लेकिन यहाँ पर आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि जो लोग बीए किए हुए हैं, यानी जो लोग सिर्फ ऑनर्स से बीए पास हैं, और कौन सा ऑनर्स होना चाहिए, हिस्ट्री का, यानी कि थर्ड ईयर में आपका कोई भी सब्जेक्ट हो उसमें से कोई एक सब्जेक्ट हिस्ट्री होना अनिवार्य है, तभी आपको BHU MA HISTORY में एडमिशन मिल पाएगा। और अगर आप AIHC से ग्रेजुएशन किए हुए हैं तो आप इस फॉर्म को भरने के योग्य नहीं हैं। फिर आपको क्या करना होगा, आपको MA in AIHC in the faculty of arts, यानी कि आर्ट्स फैकल्टी में जो MA in AIHC का जो पैटर्न चलता है एमए के लिए, आप उसका फॉर्म भरेंगे। तो ए AIHC और MA HISTORY के लिए हो गया। इसके बाद रिजर्वेशन की बात करें तो जो लोग बिना दो साल गैप किए हुए BHU से ग्रेजुएशन किए हुए हैं तो उन्हें रिजर्वेशन मिलेगा, यानी कि जो पहले का रिजर्वेशन पद्धति लागू था वो पीजी में लागू रहेगा। BHU अपने यहाँ एडमिशन लेने वाले छात्रों को ये सिस्टम यानी कि जो रिजर्वेशन सिस्टम है उसको अपने यहाँ लागू रहने देगा। बाकी अन्य जगहों पर ऐसा जो अन्य विश्वविद्यालय हैं वो लोग अपना क्या करेंगे इसके बारे में अभी हम आप लोगों को जानकारी नहीं दे सकते। अभी हम सिर्फ आप लोगों को BHU के बारे में बता रहे हैं। तो BHU में अगर आप ग्रेजुएशन BHU से किए हैं तो फिर आपको रिजर्वेशन मिलेगा और ये रिजर्वेशन सिर्फ पीजी में मिलेगा, यानी कि बीएड में नहीं मिलेगा। अगर आप चाहते हैं कि बीएड में भी आपको रिजर्वेशन मिले, अगर आप ग्रेजुएशन BHU से किए हैं तो फिर आपको बीएड में रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। इसके बाद कुछ महत्वपूर्ण बात ये है कि टोटल यहाँ पे B Ed, B H U B Ed language और साइंस, मैथ, सोशल साइंस का जो है यहाँ पे देख सकते हैं आप, सीट्स वगैरह की बात कर रहे हैं तो एमए का जो है हिस्ट्री का मेन कैंपस में छियानवे है और बाकी एफिलिएटेड में सैंतीस सैंतीस जो है वो टोटल सीट है। तो छियानवे का तो यहाँ लिखा हुआ है, लेकिन एडमिशन 120 का हुआ है, यानी कि जो 2021 वाला बैच है उसमें 120 लोगों का एडमिशन हुआ है सिर्फ मेन कैंपस में। तो सीटें थोड़ी बढ़ती हैं EWS वगैरह को लेकर, तो आपका टोटल 120 लोगों का एडमिशन होगा और यहाँ सिर्फ छियानवे ऐसे लिखा गया है। चलिए अब इसी तरह से हम लोग AIHC में भी देख लेते हैं, तो इसमें भी छियानवे है, लेकिन इसमें भी एडमिशन बढ़ाकर ही होता है और बाकी एफिलिएटेड में सैंतीस सैंतीस सीटें हैं, जैसे कि DAV PG college में, AMPG में, B C W में और VKM में। इसके बाद हम लोग अगर फ़ी की बात करें तो BHU B.Ed में क्या है कि जो फ़ी है वो रेगुलर का तीन हज़ार आठ सौ छः रुपया है और अगर आपका पेड सीट पे एडमिशन होगा तो फिर आपको तीस हज़ार रुपये अलग से देने पड़ेंगे, यानी कि टोटल आपका तैंतीस चौंतीस हज़ार रुपये पेड सीट पे एडमिशन लेने पर लग जाएगा। और अगर रेगुलर रहेगा, फी सीट पे रहेगा, तो वो आपका सिर्फ तीन हज़ार आठ सौ और छः रुपये फर्स्ट ईयर का फीस होगा। तो इसी तरह से ये तो बीएड का हो गया, एमएड में भी सेम वही है। इसके बाद जो हम लोग सोशल साइंस हिस्ट्री की बात करते हैं तो हिस्ट्री का जो फी सीट पे जिसका एडमिशन होगा उसका जो फ़ी है वो तेईस सौ बयासी रुपये है और पेड सीट पे एडमिशन लेने वाले का जो फ़ी है वो पंद्रह हज़ार रुपये है। तो सेम यही चीज़ economics, history, political science, sociology इत्यादि में भी लागू होता है। चलिए अगले प्र, जो आगे की बातें हैं उसको हम लोग देख लेते हैं। तो अब ये जो एफिलिएटेड कॉलेज वगैरह हैं इसमें क्या है कि AIHC का जो फ़ी है वो छियानवे सौ रुपये है। और इसी तरह से MA HISTORY का जो है वो भी छियानवे सौ है। और यहीं अगर पेड सीट पे एडमिशन होगा तो देख लीजिए यहाँ पे पेड सीट का दिया हुआ है पंद्रह हज़ार रुपये हिस्ट्री वालों का है। तो सेम लगभग बीएड में बसंता कॉलेज में क्या है, बीएड में अगर आपको एडमिशन मिलता है तो बीएड में अगर आपको एडमिशन मिलेगा तो फ़ी तेरह हज़ार दो सौ रुपये है। और ये बीएड का जो फ़ी है ये फ़ी सीट का है, पेड सीट का नहीं है, पेड सीट में तीस हज़ार रुपये है। इसी तरह से जो हिंदी है, इंग्लिश है, उर्दू, संस्कृत, हिस्ट्री में ग्यारह हज़ार रुपये है और पेड सीट पे पंद्रह हज़ार रुपये है। तो इसी तरह से देख सकते हैं आप डीएवी पीजी कॉलेज का भी जो फीस फ़ी का रिपोर्ट है यहाँ आपके सामने है। Basanta college for women Rajghat का भी है। तो ये सारी चीज़ें हैं आप लोगों के सामने। और अगर अब कोई आप लोगों के अंदर प्रश्न बचा हो तो हमें कमेंट के माध्यम से ज़रूर पूछिएगा, हम पूरी तरह से उसका उत्तर देने की कोशिश करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। अगर आप तक अब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को मिलते रहे।